तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आई हूँ उसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि घर पर रखे कुछ सामान के साथ ही आप एक परफेक्ट केक स्पॉन्ज कैसे तैयार कर सकते हैं। आज मैं आपके लिए vanilla cake sponge की वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए जल्दी से आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवानी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivansh Kitchen में।
तो vanilla cake sponge बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में लेंगे आधा कप दूध। यहाँ पर जो हमें दूध लेना है वो बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। ठंडा दूध का इस्तेमाल हमें बिल्कुल नहीं करना है और ना ही गर्म दूध का। तो आप जो दूध लें उस पर ध्यान रखें कि बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए। अब इस दूध में हम डालेंगे एक छोटा चम्मच विनेगर और इसे अच्छे से मिलाकर हम 10 मिनट के लिए साइड में छोड़ देंगे। अगर आपके पास विनेगर ना हो तो आप दूध की जगह पर एक तिहाई कप दही ले सकते हैं। यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं और 10 मिनट बाद जब आप इस दूध को देखेंगे तो आपको ये दूध हल्का सा फटा फटा सा दिखेगा। इसका मतलब दूध एकदम तैयार है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब वनीला एसेंस। तो आप यहाँ पर किसी भी कंपनी का वनीला एसेंस ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप ऑयल। आप यहाँ पर कोई भी ऑयल ले सकते हैं, बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि उसमें अपनी कोई स्ट्रॉन्ग स्मेल नहीं होनी चाहिए। आप चाहो तो यहाँ पर मेल्टेड बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इन तीनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इनको हमने अच्छे से मिला लिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक छलनी रखेंगे जिसमें हम डालेंगे एक कप मैदा। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आधा कप पाउडर शुगर। तो घर पर रखी हुई शुगर को ही आप मिक्सी के जार में अच्छे से पीस लें और उसका पाउडर बना लें। अब हम इसमें डालेंगे चार चम्मच मिल्क पाउडर। आप मिल्क पाउडर का यूज़ ज़रूर करें, इससे केक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से छान लेंगे जिससे कि इसमें कोई गुठली होगी तो वो निकल जाएगी। हमारा केक स्पॉन्ज एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने, इसके लिए ज़रूरी होता है कि आप जितनी भी सूखी चीज़ों का यूज़ करें उन्हें हमेशा छान कर ही लें। अगर हो सके तो आप इसे दो बार छान कर लें। अगर इन चीज़ों में कोई गुठली होती है तो वो इसे छानने से निकल जाती है, तो हमारे केक का बैटर एकदम स्मूथ बनता है। तो यहाँ पर हमने सारी सूखी चीज़ों को अच्छे से छान लिया है। अब धीरे धीरे इन सब चीज़ों को हम मिलाना शुरू करेंगे। तो इसे मिलाते मिलाते आप देखेंगे कि ये अभी गाढ़ा है, तो अभी हमें इसमें दूध और डालना है, लेकिन पहले इस तरीके से एक बार हमें मिला लेना है जिससे कि हमें पता चले कि हमें कितना दूध डालना है। अब थोड़ा-थोड़ा करके हम दूध को और डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप दूध और लिया है और उसे मैं दो बार में डालूंगी जिससे कि बैटर एकदम से पतला ना हो जाए। तो इस बैटर को बनाने के लिए ये एक चौथाई कप दूध और लग गया है। ये भी आपको रूम टेम्परेचर वाला दूध ही लेना है। तो यहाँ पर हमने दूध डालने के बाद इस बैटर को अच्छे से मिला लिया है और आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ बैटर बनकर तैयार हुआ है। इसमें एक भी लम्स नहीं है। तो बस इसी तरीके का बैटर हमारे केक के लिए होना चाहिए। तो इस बैटर को बनाने के लिए हमने आधा कप दूध शुरू में लिया था और उसके बाद अब हमारा एक चौथाई कप दूध और लग गया है।
अब एक स्पैचुला लेंगे और उससे हम क्या करेंगे, साइड में जो बैटर लगा हुआ है उसे लेकर हम बीच में ले लेंगे और इसे एक बार अच्छे से मिला देंगे। तो केक का बैटर तो पूरी तरीके से तैयार है। यहाँ पर केक टिन भी मैंने पहले से तैयार रखी है। तो यहाँ पर मैंने छः इंच की केक टिन ली है, जिसमें बटर पेपर लगाकर ऑयल को अच्छे से लगा दिया है सब तरफ और इसमें हम पूरा का पूरा बैटर इसमें डाल देंगे। तो केक का बैटर बनाने से पहले ही आपको केक टिन हमेशा तैयार रखनी चाहिए, क्योंकि केक का बैटर तैयार होने के बाद हमें इसे बेक करने के लिए रखना होता है। तो यहाँ पर हमने केक टिन में केक का बैटर ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसे एक दो बार इस तरीके से हाथों से झटक देंगे, जिससे कि इसमें अगर कोई एयर गैप होगा तो वो फिल हो जाएगा। अब इस केक टिन को ले जाकर हम बेक करने के लिए रख देंगे। आप चाहो तो इसे ओवन में बेक कर सकते हैं। आज मैं इसे गैस पर बेक करने वाली हूँ। गैस पर हम इसे कैसे बेक करें, इसके लिए मैंने पहले एक वीडियो डाली है, आप उसे जाकर देख सकते हैं। तो मैं इसे गैस पर बेक करने के लिए रख देती हूँ और इसे बेक होने में कम से कम तीस से पैंतीस मिनट का टाइम लगेगा। तीस मिनट बाद आप एक बार चेक कर लें, अगर टूथपिक एकदम क्लीन निकले इसका मतलब केक अच्छे से बेक हो चुका है। अगर टूथपिक थोड़ी सी भी गीली निकले तो आप उसे पाँच से दस मिनट के लिए और बेक कर सकते हैं।
तो 30 मिनट हो चुके थे, मैंने अपना केक चेक किया और यहाँ पर केक अच्छे से बेक हो चुका है। आप देख सकते हैं केक पर कितना अच्छा कलर आया है और एकदम अच्छे से ये फूला है। अब इसे हम एक प्लेट पर उल्टा करके निकाल लेंगे और ये देखिए केक टिन एकदम क्लीन निकली है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है केक। इस पर जो हमने बटर पेपर लगाया था उसे भी हम निकाल देंगे। आप देख सकते हैं कि केक स्पॉन्ज कितने अच्छे से फूला है और इसमें कितनी अच्छी जाली आई है, एकदम सॉफ्ट केक बनकर तैयार हुआ है। तो आप इसी तरीके से घर पर बहुत आसानी से केक स्पॉन्ज तैयार कर सकते हैं और इसे क्रीम से डेकोरेट भी कर सकते हैं। घर पर रखे कुछ सामान के साथ ही हमने ये केक स्पॉन्ज तैयार किया है और आप देख सकते हैं ये केक स्पॉन्ज कितना सॉफ्ट, स्पॉन्जी और जालीदार बनकर तैयार हुआ है। तो आप मेरे चैनल पर इसी तरीके से बने रहें और मुझे सपोर्ट करते रहें। आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी के साथ अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.